मुझे एक बार आवाज आया तो मैं समझा एक कुछ तो हुआ है ध्यान नहीं दिया अब क्या बोल रहा है ठीक है न आपको हो जाना की यह सही है बैकप भी रहेगा अब करके गया था न वह बीच में रोग दिये था इसको रुपा स्टॉप कर दिजा भी तो अब स्टाट करेंगे इस वैच का है रेकॉर्डिंग स्टाट है अब क्या ला जाब मैं बही है उनलाधे da works यह है है अब धभी लाओं सब्साब झाल झाल ठीक है जी सो स्टाट करते हैं तो हम लोग ने अभी कल क्या स्टाट किया था इसमें खेजमेंटिक रेफनिशन प्रवाइलिटि कर रहे थे इसमेंटिक प्रपरटीज फ़ाइलिटिक फ़ंक्शन भी देख रहे थे यही चल रहा था फिर कुछ कुछ कर वा रहे हैं था ही थिंक चलो थोड़े से आगे बढ़ते हैं फिर इसमें क्या है कि मैंने मैं इंडिपेंडेंस ओफिमेंट थोड़ा डिस्कस करता हूं उससे पहले हम लोगों ने अभी देखा था ना लास्ट क्लास में क्या देख रहे थे पेर वाइड डिस्वाइंट और मुच्वाली डिस्वाइंट यह देखा था ना यहां पर थोड़ा सा अभी कंडिशनल प्रॉवल्टी बेस थे और हम इंडिपेंडेंट अविएंट्स तो कंडिशनल पहले बताऊं कि आप कंडिशनल तो इजी है या कुछ कोशन प्राक्टिस करोगे कल हम लग कुछ कोशन पर उसके कुछ कोशन करो जो कल हम सॉल्व कर रहे थे तो उसके हां उसमें एक दू कोशन सॉल्व करकर देख लो जैसे कुछन यह है कुछन लिको पर हम टाइम की खतम हो गया था तो इसको जड़ा सॉल्व करो यह जैसे कुछन है लेट एंड एंड एफ बी तू इवेंट्स माई किसी का ओन है मूट कर लो किसका ओन है का ओन है नाम बोल दिजए अमीद हां तो बी इवेंट बी तू इवेंट्स ठीक है तो आप से पूछ रहा है की देन कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है तो पहला तुम से पूछ रहा है की दूसरा हापसे पूछ रहा हיןा घिव पूछ लाट बी किउट्सनल ume और लो और आप से पूछ रहा ही गीब, probability of E intersection F जो होगा, less than equal to होगा, minimum of PE, PF के और तीसरा होगा, probability of E union F जो है, यह more than equal to है, max of PE, PF से और चौथा event है, probability of E union F more than equal to, less than equal to, less than equal to, minimum of, जो कल मैंने आपको आपको theories पढ़ाई थी, कुछ हमने theorem discuss किये थे, बोल्न-फेरोण inequality, बोल्स inequality और कुछ एक्जमेटिक definitions पर बेस्ट कुछ हमने questions किये थे, formula, probability of E intersection F इस तरह से, तो उस पे आपको यह decide करना है, PE plus PF, comma 1, तो आपको जाना कौन-कौन सा statement इसमें से true है, सोच के बताईए, सो इन में से कौन-कौन साथिमें true है, यह बताना है, तो आपको यहाँ पर correct option चूज करना होगा, ऐसे ही questions आपके exam में आएंगे, और अगर आप यहाँ नहीं चूज कर पाएंगे, एक्जाम में भी तो फिर आपके marks नहीं आएंगे, तो selection नहीं होगा, the thing is, you should be able to solve questions, the purpose यह है, तो आप try कीजिये, solve करने कोशिस कीजिये, गल्तियां हो रही है, तो उसको पकड़िये, क्या गल्ती हो रही है, क्यों उसको नहीं हो रही है, उसको ठीक कीजिये, the thing is, problem solving is important, यह पहला question है, दूसरा question है यह, कि probability of AI, कल भी इस तरह question लिखाता है, लेकिन यह different है, 2 by 3, for AI बढ़र 1, 2, 3, 4, probability of AI intersection, AJ complement, AJ complement, this is equal to, 1 by 6, ठीक, फिर यह भी है, for all AI, different than J, 4 नहीं, 3 के लिखलो, ठीक है, यह complement, ठीक है, डास लगा है, complement, और, साथ में और condition है, कि probability, A1 intersection A2, intersection A3, A3 complement, यह complement लिखते है, यह complement जो है, this complement is equal to 1 by 6 again, यह question कल ऐसा लिखाता है, एक question last में जो कर रहे थे, but not exactly same था, तो आप से पूछा जा रहा है, इन सब को use करके, यह information है आपके पास, कि A1, A2, A3 के probability Y3 है, और I, J, equal नहीं है, A1 intersection A2 complement, A2 intersection A3 complement, A3 intersection A1 complement, इस तरह से दे रखा है, तो वो 1 by 6 है, A1, A2, A3 complement 1 by 6 है, तो आप से पूछ रहा है, बताईए, then, what is the probability of A1 union, A2 union, A3, तो यह सब एंटरेंस में इस तरह questions आते हैं, jam और gate में, यह 0 है, यहां पर एक number 0 है, यह स्टरीटर रहा है, यह सुर्साटराओ, यह सब पर यह सब चंगे praxis 3 है, यह फूसर परशन आदीए, यह सब चुचन अपरिए, भागी नो कि रहे है, यह पी बतारे है इस कि पर्क साब्सался, अब दी हो गया डेली जो दो दो नो हो गया और दन वन उप्शन गरेक्ट हो सकता है अच्छा आपके सी भी है और दन वन उप्शन गरेक्ट हो सकता है कोई प्राप्लम नहीं जाम गेट दोनों में में इस क्यों आते हैं multiple select questions क्यों आते हैं ये कल भी मने ऐसे questions किये थे इस तरह है questions है आपके पास तीन questions है आप लिखे हुआ है try all three और answer बताओ आपके लिए आपके लिएशन पयाग ये शिएशन आते हैं आपके लिए आते हैं झाल झाल तू का अंसर आड़ा आपका 5 by 6 थर्ड का वताई है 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 थर्ड का वताई ह यह जा रहा है यह अच्छा 3 ka 19 by 16 19 by 16 19 by 16 झाल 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 थेσι对को давно तौन से किरेश। मिना थैल झाल णडाइव, तौन्टरी, तौना मुद्या भीजभेंस WarumD इसको सोथ्वेटी हैं इसका रभी 1 які सतना सका। ऋर्मीाव घर वीजा जाऊना झाल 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 तो 3 by 10 3 by 10 तो को दो जुआ not able to solve क्यों नहीं कर पा रहा है आपको यह सीखना है कैसा क्यों नहीं कर पा रहा है यह देखना पड़ेगा पाया 3 by 10 अचा 18 by 16 ही आ रहा है 19 by 16 okay सब्सक्राइब और इतर्म क्या सब्सक्राइब सब्सक्राइब थ OR L सो इस önce कि ए arbitrary आड है जो मैं सॉल्व करता हूं फिर है ना सबने सॉल्व कर लिये तो जो मैं सॉल्व कर लिये तो इस ना सबने है ना सबने कर लिये तो जो बाए चाहिए ना तो इसमें अगर मैं जाओं, कुछ लोग अगर ये इंट्रेस्ट हो कि झाल खाएंग। झाल झाल तो यह ना तुमने साथ बले बताए नहीं होगा हमने जैसे गेट का जो syllabus है ना वो इतने पार्ट से डिवाइड आपना syllabus देखा लड़ी यह syllabus उपन है यह syllabus हमारा यहां पर उपन है जैसे जो syllabus में क्या section है Calculus, Matrix Theory, Probability, Standard, Discrete and Continuous, Univariate Distribution फिर यहां stochastic process फिर आपका है estimation, testing of hypothesis, non-parametric statistics, multivirate analysis, regression analysis, खतम तो इसके हिसाब से अगर आप यहां देखोगे, तो यह syllabus के topics हैं, calculus, matrix theory, probability, standard, discrete and continuous, universal stochastic process, estimation, testing of hypothesis, non-parametric, multivirate, regression तो इसमें यह है कि total कितने questions आये, calculus portion से six questions आये थे, कितने marks के थे, अगर आप marks देखे हैं, total nine marks के थे, ठीक है रहा हूँ, यह मैं आपको gate 2024 का बता रहा हूँ, यह जो अभी gate का जो exam हुआ है, 2024 statistics का, उसमें क्या रहा है, उसका यह है, 25 में उपर नीचे तो एक दो marks हो सकता है, लेकिन इतना नहीं होगा, यहाँ जिरो हो जाएगा, यहाँ ऐसा सोडी होगा, एक दो question उपर नीचे हो सकता है, मैं बता हूँ, सो यहाँ पर क्या है कि, काल्कूलर से किने 6 कोशन आया थे total, किस section में कितना देवी लिखा हूँ है, 6 कोशन आया थे, 9 marks के थे वो, matrix theory से 8 कोशन आया थे, 12 marks के थे, probability से 5 कोशन थे, यहाँ probability में actually random variable included रहे, ध्यान रखना, क्योंकि jam gate का syllabus अलग तरीके से लिखा गया है, jam में जो probability उसमें सिर्फ basic probability है, gate में जो probability नहीं लिखा है, वहाँ पे random variable भी included है, जो gate का probability नहीं लिखा है, conditional probability, based theorem, independence, random variable, distribution, distribution function, pmf, pdf, expectation, moment, moment generated function, quantile, distribution function of random variable, chb, safe, markov, intention, equality, यहाँ जो probability नहीं लिखा है, पूरा लिख दिया है, jam माले जो probability लिखे है, वो यहाँ से लेके just नहीं का यहाँ पे खतम हो जाता है, independence variance के आसपास खतम हो जाता है, तो यहाँ उनका random variable से अलग बना रखा है, त यह जो नहाल इसस है, इस सिलबस कहीं साब से है, तो मैं यह बता रहा हूँ, तो fully stat part, जे गुदा है, then you will start math part, नहीं, fully stat part, probability portion बढ़ाऊंगा, फिर एक mathematics portion बढ़ाऊंगा, फिर एक statistics बढ़ाऊंगा, फिर एक mathematics portion बढ़ाऊंगा, ऐसे करके, तो एक paragraph of statistics आभी cover करूंगा, फिर mathematics वाला, फिर statistics फिर एक mathematics ऐसे करके चलता रहेगा, तो प्रॉबिटी जो रैंडम विरेबल यूनिवेरियेट इंक्लूडेट हम आप है पीएमेफ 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 सीडियेफ इसरो पांच कोशन आये हैं पर ऐसे सेवन मार्क्स का है वो कुछ इधर भी इंक्लूड हो गया होगा जैसे स्टेंडर्ड डिस्क्री इसके पूर्टीन कोशन थे तो नहीं को मिला लो तुम आना तैसांवनीच कोशन तो बॉल टोल 23 मार्क की हो गया दो यूनिवेरियेट डिस्क्रीविशन जो गया उससे तिर तुम देखो की स्ट्रोकेस्ट्रिक पर उसे चार कोशन आये हैं यहां साथ मार्क्स के हैं और नो पाइडिया है पांच को संथे और आठ मार्क के थे नॉन पारामेट्रिक के तीन को संथे चार मार्क के थे मल्टिप्रिट आलेशिस के दो को संथे हे किते हैं मुक्क तो की इसार जो का तो स्पयल साथ होगे हैं DAVID को थे तंब आता है अच्छा में समझति गया कोई कुछ टॉपिक ना मर्टि विरि विरिएड और एक सिलेबस तोह उना व्न वैकिसे लिएaga तो यहां जो आपको regression दिख रहा है कुछ मुल्टिविरेट के topic भी regression के syllabus में आप यहां देखना चाहो इस यह चीज मुल्टिविरेट में ही पढ़ा दिया जाता है यहां पर देखो जो regression में syllabus लिखे हैं न तो यहां पर simple and multiple regression r square and their application distribution of quadratic form of random vectors यह तो टॉपिक है मुल्टिविरेट में ही हम लोग कभर कर देते हैं मतलब जो मुल्टिविरेट में आजाएगा तो इसलिए से मुल्टिविरेट का question थोरे से regression में shift कर दिये हैं तो ऐसा हुआ है तो यहां जो है इस regression में पांस दिख रहा है actually simple linear regression या multiple linear regression तो एक या दो question आते है जनरली ठीक है तो maximum 5 number का आता है regression से proper regression से बाकी multivariate analysis के topics हैं तो ऐसे लगा लो तो यह कुछ question इसमें include कर दिया है वैसे इसने 5 question लिख दिया है और 15 number का लिख दिया है ठीक है और general aptitude के आपको पता हिए general aptitude के यहां पे 10 questions आते हैं जो 15 marks के होते हैं total 100 marks हो गये और यहां total यह 55 questions हो गये 55 questions यह हो गये है और 10 questions aptitude के हो जाएंगे 55 यह और 10 questions aptitude के जो कि आपके total 65 questions gate में आते हैं तो यह roughly analysis है मतलब यह नहीं की exact और यह काम आप खुद भी कर सकते हो क्या करना है syllabus उठाने है 24 के paper उठाने है आपको पहला question देखना है किस syllabus का है दूसरा question किस syllabus का है दिर match करके you can count किस topics कितने questions है यह आप भी बना सकते हैं जैसे एक idea मिल जागा एक्जाम में कैसे क्या आ रहे तो यह जो चार topic extra है stochastic non-parametric multivirate regression यहां कितना ही इसने बनाया उसके हिसाब से कितना बनाया इसने stochastic के 7 marks कर दिये और non-parametric 4 हो गया multivirate 3 marks यह रहे 7 marks कितने हो गया अभी total 21 marks ना जो चार extra jam के अलाबा जो चार measured subject है regression 7 marks के multivirate 3 वहा साथ गिन 10 non-parametric चार 14 हो गया और stochastic 7 14 प्लस 7 कितना 21 एक्स्ट्रा है बाकी तो 15 marks aptitude है तो भी हटा दो तो 15-15 30 marks around 70 marks जो कहां है jam का है जो मैं कहता हूं around उसमें एक दो topic थोड़े से extra है अधरवाइस more or less कहोगे तो यह जो extra 4 subject है non-parametric हो गया या multivirate या regression या जो stochastic है उसके around 20 marks यहां 21 marks लिख रहा हम तुम्हें तो 20 marks यह हो गये 15 marks का aptitude 35 हो गया अच्छा 35 मार्क तो उदर बच्छे 65 marks राइए अच्छा ठीक है तो 5 सही होंगे तो हाँ तो होगा जिसने बनाया होगा घ्राथरी बनाया होगा मैं बता रहा हूं हो सकता है कई बार multivirate और regression में उसने ऐसे लिखे है तो okay है no problem तो जो भी है total मिलाक है 20 marks का extra है और 15 marks aptitude है तो यह आपके 35 marks extra होगा than jam तो around approach 65 marks जो पूरा jam का syllabus है वो गेट में है तो यह group में है आप लोग इस folder में जाएंगे मतलब तो मैं आगे अपने काम पर आता हूं और यहां मने गेट का मर्ज कर रखा है 19 से 24 ऐसे यहां पर सारे मर्ज कर रखे एक साथ आप सॉल्व कर सकते हैं जो लोग थोड़ी थोड़ी बहुत आती है ना जैसे यहां पर 2005 से 2024 का मर्ज पीडियफ है एक साथ है हां तो आपको सिखना पड़ेगा जिन लोगो थोड़ा बात बैक्रांड अलड़ी है तो आप लोग सिधा पीवाई क्यू सॉल्व कर गया आपने आपको टेस्ट कर सकते हो और यहां आपको दिख रहा है 5 से 24 एक चोली गेट स्टाटिस 2019 में स्टार्ट हुआ था आपको स्टाटिस्टिक्स के आते थे तो वह इसमें आप कर सकते हैं सॉल्व बाकि लिनेर ले बड़ा वही है तो यह तो माग गया आता हूं को संपर बट फिर भी है ना जिन लोग को अलड़ी थोड़े बहुत आइडिया महीं कह रहा हूं को सन आप यू जस स्टार्ट सॉल्विं आपको जरूर पीकुम तो मैं आपको क्या सिखना है और क्या नहीं शिक्कना है क्या आता है यह चीजा है नहीं को पोड़िर किया हो टाइगा लोग जाकर देख सकते हैं हमाते हैं यहां पर इसको इसको मैं सॉल्व करता हूं को अ यूप सब ने ट्राइ कर लिंगे आन्सर यहां सबका 19 by 60 आया है सबका ओके और इधर आपका BCD सबका करेक्ट है ओके यहां पर यहां पर इनेकुलिटी बेस्ट कोश्चन है ठीक है जाल देखते हैं इसको पहला आप्शन मुझे चेक करना है true है कि false है इसको मैं अगर चेक करूंगा true है कि false है तो उसके लिए हमें क्या सोचना पड़ेगा E intersection F और इसमें क्या relation है तो आपको याद है इन दोनों को कौन सा इनिकॉलिटी रिलेट करता है यह प्रिविएस यह कुशन ही है एक्ट्वली जाम गेट के इसको रिलेट करता है तो आप देखिए क्या कहता है तो हम जानते है probability of E मैं पहला वाला question solve कर रहा हूँ E intersection F is more than equal to 1 minus probability of E complement minus probability of F complement ठीक और दूसरा हमें relate करना है probability of E intersection F को 0 के साथ तो यह भी ऐसा है अब आपको पता है कि जैसे हम अक्सर में आगे एक theorem यूज करूँगा मैं यह use भी करूँगा आगे खूँग जैसे for example मान लो theta is more than equal to x1 and theta is more than equal to x2 so what can I write by combining theta क्या होगा इसका common solution क्या होगा theta more than x1 भी है theta more than x2 भी है so what is the common solution of both equation both inequalities कोई बता हो क्या imply करेगा यह theta x1 x2 के साथ combined form में क्या relation बनाएगा बागी लोगों बता ही है है किसने का यह वो तो होई जाएगा वो तो आएबरेज से ज्यादा होगा आएबरेज से लिए जाएबरे रुए ज़े से और आए जारे जाएबरे जाएबरेज अफे-थे रहे जाए नहीं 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 वो तीक है लेकिन इसका common solution क्या होगा? तो क्यों ऐसा होड़ा है? यहां आपने यह 2 को चुना है, यहां आपने 1 by 2 को चुना है, ऐसा क्यों? तो आपको रेलाइज नहीं हो रहा है, इसकी वज़ा यह है, कि यह maximum है इन दोनों में, इसकी वज़ा यह है, कि यह maximum है इन दोनों में, आप अगर ग्राफ पर देखें, आपको इसली समझ आ जाएगा, जैसे एक में 1 लिया, एक में 2 लिया, एक थीटा इससे भी ज़्यादा, दूसरे वाले में क्या हुआ, यह है 1 by 3 और यह 1 by 2, थीटा इससे भी ज़्यादा, इससे तो वज़ा यह है, जो राइट साइड में होगा, इससे जादा, यह सब आगे मैं यूज करूँगा, MLE के कुशन साइंसा में खूब यूज होगा, यह यह यूज करूँगा, यह य यह होगा कि, कि अगर आपो कहीं के ऐसा मिले, यह थीटा common quantity जो x1 सभी ज़्यादा, x2 सभी ज़्यादा है, so common solution है थीटा more than equal to maximum of x1, x2, और यह if and only if यह होता है, both way theorem है, if this happen, then this happen, this happen, then this happen, यह if and only if, double implies है, ऐसी दूसरा theorem है, कि थीटा less than equal to x1 and थीटा less than equal to x2, इफ and only if क्या होगा, थीटा less than equal to minimum of x1, x2, तो अब यही पर यहाँ यहाँ यूज करें, अब ज्यान दीजे, तो इन दोनों theorem को यूज करूँगा इस question में, जो अभी question में लिखाया है, अब ज़्या समझे इसको, so अब यहाँ, अरे थोड़े से खुद भी दिमाग यूज कर लो, जैसे मैंने अभी example लिके, तुम फटाक से वो example लिके, same example से कर लो, तो मैं क्या समझा दूँगा तुम्हे अलग से, तो example मैंने यह समझा है, वो example खुद लिखके check कर लो, अभी यह मैं लिखा था, theta less than equal to 1, theta less than equal to 2, तो क्या solution होगा इसका, common solution क्या है इसका, तो देखनो ना, इसमें समझा क्या देना है, तुम्हें खुद से example बनाओ कर कोसिस करो, कि इसमें example लेकर जैसे अभी पहला बता है, वैसे दूसरा कर लो, जो भी minimum वाला होगा उससे छोटी होगी, so whatever minimum is there, उससे छोटी होगी, यहां पर क्या होगा, बदो यह जस्ट एक basic understanding है ना, कि थीटा इससे छोटी होगी, क्या होगा दोनों कि minimum से भी छोटी होगी, इसको यूज करते, अब यहां ध्यान दो, यह common quantity है, यह थीटा है, समझ लोगी example के लिए, this is more than this, and this is more than this, तो इसका common solution क्या लिखेंगे हम लोग यहां पर, कि थीटा more than equal to x1, थीटा more than equal to x2, is a fit better है ना, so when this, तो यह theorem है, this is a result, so that you need to use, so simply यहां से क्या आजाएगा, more than equal to maximum of both, so यह use करना, ज़र more than equal to है तो maximum less than, so more than at the maximum of quantity, the max use कर लो, comma 0, यह हो गया, पहला statement क्या कह रहा था, तो less than कह रहा था, इसले यह गलत है, so that's why it is wrong, now, अब मुझे relate करना है, E intersection F को E और F के साथ, probability of E intersection F को relate करना है, P E के साथ, probability of E intersection F को relate करना है, मुझे P F के साथ, बताएगे क्या relation है यहापे, so इन दोनों में क्या relation है, अब इनका common solution क्या है, जेको इन में किस में मैच कर रहा है, so E intersection F will be less than equal to minimum of P E, P F, so यह देखो, यहापे क्या लिखा हुआ है, जिससा इसा, so this is this the true statement, ऐसे ही अब हमें रिलेट करना है, E union F को P E और P F के साथ similar है, यहापे जैसे अब ही किया है, यही चीज अब union के साथ कर लेंगे, so union में क्या है, probability of E union F और P E, probability of E union F and P F, अब आपको पता ही है, कि union super set है, super set है, जिसका common solution क्या आएगा, maximum of, more than equal to maximum of both, ठीक, यह आजाएगा, probability of E union F more than P E, more than P F, so maximum से जाता हो जाएगा, so यह more than equal to maximum होगा, यह भी true है, ठीक, अब क्या है, E union F को relate करना है, sum के साथ और one के साथ तो वैसी हो जाएगा, so अगर आप, so probability of E union F, अच्छा, हम जानते हैं को यह लिखो, P E plus P F, कल लिख रहा है था न, इसका क्या condition है, क्या बीच में कौन सा साइन आएगा, हमने कल लिखा था, इसको sub additive condition बोलते हैं, this is a sub additive condition, अच्छा, वह आप हैं, तो अब आपको पास ऐसे ही, P E union F, one के साथ क्या relation है, less than equal to, less than equal to, तो यहां से क्या आजग आप दूनों है, तो यहां से क्या लिखेंगे, क्या imply करेगा, क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे, less than equal to minimum, less than, less than equal to minimum, P E plus P F, comma one, यही हो जाएगा, so P E comma P F, comma one हो जाएगा, यह आजएगा, so, यह भी true हो जाएगा, minimum है, यह भी true हो गया, तो इस तरह से, ठीक है, अब यहां पर देखो next question जो था, second वाला, कि हमें each AI की probability पता है, A1, A2, A3, तीनों की probability पता है, यहां A1 intersection, A2 complement, A2 intersection, A3 complement, A3 intersection, A1 complement, इस तरह से, यह 1 by 6 है, फिर हमें यह दे रखा है, अब पूछ रहा है कि बता हो यह क्या होगा, इसका formula तो हम चानते ही हैं, PA1 plus PA2, यह अगले page में solve करूँ, सो, यहां से, A1 union, A2 union, A3, सो probability of A1 plus A2 plus A3 minus और प्लस, सो आजाएगा प्लस में इसका, सो प्लस, A1 intersection, A2 intersection, A3 यह है, अब क्या करना है आपको, अब यहां पे actually, सो, क्या का information है, सो आप ज़र इसको समझीए, अगर मैं इसको लिखूँ, सो यह क्या कहना चाहरा है, क्या imply करेगा, यह imply करेगा, probability of A1 minus A1 intersection A1, is equal to 1 by 6, यही तो है यह, सो A1 minus A1 intersection A2, इस तरह से आजाएगी, थीक, तो यूज कर लो इसको चलो, तो मुझे क्या करना है, और यहां पे क्या करना है, यहां से क्या आएगा, probability of A1 minus, इसकी condition क्या आजाएगी, sorry, A1 intersection A2 minus, तो कि A minus B type का है, so A1 intersection A2 minus, probability of A1 intersection A2, intersection A3, वराबर 1 by 6, यहां से, तो और यहां से वो आ जाएगा, यह मुझे पता ही है, यह निकल आएगा, तो यह काम करते हैं, निकाल लेते हैं, ठीक हैं, देखो, जैसे यह है A1 intersection A2 complement यहां देखो, पॉल्टी 2 by 3 है, और यह 1 by 6 दे रखा है, तो 2 by 3 रख दो, तो A1 intersection A2 कितनी आ जाएगी? बोलो, इसको 2 by 3 रख दिया, पॉल्टी 2 by 3 आएगा, वी आएगा, पॉल्टी 2 by 3 रख दो रखा है, अब लास्ट वाले condition यूज़ कीज़े यह आ गया 1 by 2 अब यहाँ देखो इसकी probability 1 by 2 है और इसकी probability 1 by 6 है तो इसको उधर ले जाओ इसको इदर बुला लो तो 1 by 2 minus 1 by 6 क्या आ जाएगा यहां से 1 by 3 होगा तो 1 by 3 आ जाएगा ठीक है ठीक है ठीक है यहां से आगया put कर लो साई values पता है so 2 by 3 minus 3 times same ही तो है minus इसकी probability 1 by 2 यह भी 3 times जिनों के value same ही है plus कितथज आया था ? 1 by 3 आया था सु यह कर लो 3 3 कुट गया तो हो गया 2 minus 3 by 2 plus 1 by 3 3 2 minus 3 by 2 1 by 2 plus 1 by 3 कितना हो गया 5 by 6 सबका यही यहा था सही है हemu आपने तरीके से सल गया है तो आपने तरीके से करें सही आंसर आप कर पाएँगे सुबस्क्रारत निगाल पाओ जरूरी है तो हमने answer पताए थे तो यह फाइब बई शिक सबका आ गया अब यहां पर था कि हमें यह पता ही तो कर लोगे न कल भी एक कुछन किया था मैंने एक लिस्ट टू अप थरी इवेंट्स अकर कम से कम तू अकर ओड़ा है यह तो यह कल मैंने इस तरह कुछन कही सारे कराये तो कल का जो क्लास एंड हुआ था इस तरह बहुत सारे कुछन लिखे थे उसमें कराये थे तो अगर आप वह वाले कुछन कर पा रहे हो तो यह भी कर पर आते हैं तो अभी हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे कि एक्जिमेंटिक रेफिनिस्ट डिसकस किया अभी इतना ही किया अभी हम ना दो दिन में थोरे से और देख लेता हूं एक दो कंडिसन्स हैं एक दो कुछन्स तो बता देता हूं अज़ अज़र मैं कुछन लिखू हूं यहां पर कि यह कह रहा है कि तुर अज़र ऑपनावरा जितना खुता है ठीड है तग्या अज़र अज़र अपर सक जार अख का हूं और अि मशच अधनी मैंट लिखời किрахणंस हां है ज़ड कि international event such that A intersection B is a subset of C, तो क्या होगा, तो यहाँ से मैं पूछना जा रहा हूं तुम लोगों से, कि what is the probability, या option A है, probability of A complement, plus probability of B complement, this will be, less than equal to probability of C complement, या A complement, more than equal to probability of C complement, या जी जी, subset है, हाँ, जी जी, C, this is a subset of, yes, so A intersection B is a subset of C, जी, subset है, बात्यओश से, कि Kab다, कर दे जी, 17- GBा-C, कि solo 2 even, Sachsen है, ca बात्यव मैं घ्रावविट, जी, अए 1, लुम जी, अ ुम मैं जी,imientos बात्यवं जी, विसテू से, कि 36 थापनमाåों, या कि Wरी र sır the न और 100, 5, Maxim, Alpha,an आój Curtis, की । Soo I, बदो इनमसे क्या गरे क्या गरे टो आए टो आए टो आए छाए टो आए पर और करेक्ट हो शकुआ है तो आंप आप कोसिस करके at least एक स्टैंड लो कि आप क्या करेक्ट मानोगे यह तुभी आप इसमतारा बी करेक्ट है more than one करेक्ट हो सकता है देख लो अप करेक्ट है आप करेक्ट है अब आज किलिर नहीं आ रही है आपकी अच्छा तो आपके भी आ रहे है ठीक है अच्छा तो चलिए ट्राई करता है ना दो तीन लोगा ट्राई किया मैं करता हूँ अब करता है ना इसा कि Taste, को एक प्राई करो गलतियां करो तो क्यों तो या तो सही आंसर निकाल पाओगे या गलत आंसर आएगा तो आप सीखोगे यह है तो देखिए जैसे हमने कहा कि A intersection B subset है C का तो चुकि हैं सब compliment की बात कर रहा है तो मैं compliment लगा देता हूँ तो आप यह जानते हों कि माल लोगर ऐसा है मैं ऐसे लिखता हूँ अगर E subset है F का तो E complement और F complement में क्या relation होगा अगर E subset है सेम यहां पर अपलाई करते हैं यह concept है जिन बहुत लोग को पता होगा कुछ लोग को नहीं पता होगा सो E subset F का complement लेंगे तो subset superset हो जाएगा तो यहां ऐसा करते हैं सो A intersection B का पूरा complement ले लिया मतलब complement तो यह superset हो जाएगा C के complement का ठीक अब इसको अगर खोलो गए आप तो यह हो जाएगा A complement D Morgan's law कहता है कि this is superset of C complement तो मतलब यह वाली quantity superset है इससे और probability में अभी मुझे फिर theorem लिखना पड़ेगा यहां पे सो यह theorem ही है जो कि मैंने लिखा नहीं कि if E is subset of F then probability of E is less than equal to probability of F क्या इसका converse true होगा yes or no मैं गोलाओ E subset F का है ना तो converse may not be true मैं example लिखूँगा है ना ऐसा नहीं कि E की probability का मैं F से तो subset ही होगा subset नहीं भी हो सकता है तो मैं example लिखूँगा अभी तो आप समझो यह थ्योड़ा मैं एक तो वह ही यहां पे लगाता हूं यह superset है कि इसकी probability ज्यादा होगी तो हम तो का मतला always true अब सुछ रोगे है सर इक्वालिटी तो यहां भी लगा यहां भी है तो हो सकता है true हो सकता है true हो लेकिन अगर हम जब true बोलते हैं तो it should be always true अगर एक पॉइंट पर भी गलत हो गया तो गलत हो जाएगा तो जैसे यहां पे बोल रहा है हो सकता है यहां यहाँ पर क्या आएगा अब थोड़ा आगे इसको भू करो करो फ़र दर हम लगा सकते हैं तो हम क्या जानते ए यूनियन बी के बारे में यह जानते हैं कि फ्रॉबल्वल्टी ओफ ए कॉम्पलीमेंट यूनियन बी कॉंपलीमेंट यह वोता है इसका कुछ कर सकते हैं यहां कर दो सकते हैं ठीक है ना यह तो कर सकते हैं तो यह जो quantity है यह इससे less होगी और वो उससे less है तो हो गया काम हमाड़ा है ना तो हम यह जानते हैं मैं यह बोलना चाह रहा हूं कि we know that probability of A complement union B complement this will be less than equal to probability of A complement plus probability of B complement अभी हमने देखा था ना यह क्या यूज कर रहा हूं यहां पर मैं यूज कर रहा हूं probability of E union F is less than equal to P E plus P F जो कल देखा था इस formula का नाम है sub-additivity बोलते हैं बुक में देखोगे तो लिखा रहाएगा sub-additivity condition तो यह है सो हो गया यह इस से ज्यादा है तो यहां पर यह है more than equal to probability of C complement सो यह हो गया यह finally आ गया this is more than this B is okay अब तो B okay है तो A okay नहीं है क्योंकि B का उल्टाए है अब बोल रहा है चुकि यहां पर A intersection B subset ना C का तो मैं बता है कि probability of A intersection Bs होगी वो less than equal to probability of C होगी तो यह more than कहरा है यह भी गलत है ठीक है ना तो इस तरीके से हमने डिसाइड किया theoretically question ऐसे कर सकते हो नहीं समझा रहा तो कोई example ले लो इसका दूसा तरीका होता है कि अपने मर्जी से 3 set अपने मर्जी से कोई बनाओ जो इस condition को satisfy कर रहा हो फिर इन सब की find कर तो आपको समझा जाएगा यह भी कर सकते हो तो उसे option discard कर पाओगे तो यह एक अप्रोच है जिसे जिन लोगों ने answer बताए वो सकता है आप लोगों दूसरे तरीका से किया हो इस अपने लोगों आपको बिलकुल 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 वेंट राम सी आशे देख लो ना और एफ है वन टू थ्री ठीक तो अभी क्या रिलेस्टन है एफ में इस सबसेट है एफ का करेक्ट एक सारे लेमेंट एफ में अब मुझे आप बताएए एक कॉम्प्लिमेंट कौन सा सेट होगा इस्तो वन टू को छोड़ दीजे थ्री पूर फाइफ सिक्स अब आप सोचिए एफ कॉम्प्लिमेंट कौन सा सेट होगा तो वन टू थ्री छोड दीजी तो वन टू टू थ्री छोड देंगे तो एफ यह सूपर सेट होगया के होगी ये सबसेट हो गया इसका तो अभी ई सबसेट है यहां और यह इस तरीछ से है हाँ हाँ भूदा सकते हैं हम दिखायता हुं यह होगा कि जैसे कि इससे यह है और यह एफ है सो यह मालने ज़े इस सबसेट है फ का अब आप रेलाइस करो इसमें का एक को सोड़ के ताफ सोचो ऑई के बाहर ज्यादा स्पेस है या एक के बाहर ज्यादा स्पेस है तो फिए परमा बाहर मतलब इचाफ कम्प्लिमेंट को है F complement से ठीक है तो यह जो पोर्सन है यह white portion तो यह just F complement है और आप E complement लिखेंगे so E complement will be this one this will be E complement so यह जो मैं set कर रहा हूँ यह E complement including this ठीक है तो यह जो अभी मैं क्या color बोलेंगे इसको तो यह जो कलर में लिया है यह हमारा ए कॉंप्लिमेंट है जो वाइट था वो एफ कॉंप्लिमेंट था तो ऐसे समझा जाएगा ओके अच्छा मैं काउंटर एजामपल देखता हूँ ना जैसे कई लोग समझते अभी कुजिन पहले है तो कि अच्छा मैं यह है तो गारंटी है कि प्रोबाबिलिटी ओफ ए लेस दन इक्वल टू प्रोबाबिलिटी ओफ होगी इसका कंवर्स टू नहीं है अगर ऐसा होगा जरूर नहीं ऐसा होगा यह चीज़े है कंवर्स ट्रू नहीं है सो यह थे ओड़ा मैं एक्ट्वली सु बड़ इस भई भई हाँ कंवर्स इस नॉट ट्रू एक्जाम्पल देख लेता है जैसे हमने डाई को रोल किया यह आपके पास है अब जैसे ए मैं ले लेता हूँ हाना वन मालो एक्जाम्पल के लिए एफ ले लेता हूँ थ्री फोर ठीक सो यहां से यह मालो हमारा जो डाई है वो फियर डाई है सो प्रॉबली्टी ओजाएगी यहां से ओन वान वइस्क्षर कितनी हो जाएगे फूर वे इन दोनों क्या है यहां पर कैरते यहां आपने क्या देखा आप ने देखा कि मैंुंvat अप्र lunar फ्याब्लांRO प्रॉभ आ देखा कि प्रॉब्रेar आप Kevin-ook कम है drug वो हो सकता यहां यहां पर यहां यहां पर यहां पर की यह एक जाम्पल हो गया टो सकता है रीमेंट यहां डूसराहर यह हैं तरीके से यह आँगों को लगता है कि यह रहता है कि यह लगता लगता है यह त्यज्तीस प्रॉब कर दो देखता है चलिए एक और जैसे इस तरह एक ंरे सो बने धाटःता हूँ इसको वोलते है continuity theorem of probability तो इसमें क्या होता है कि कि यहाँ पर आपको दे रखा है इस पर gate पर question आये भी है पहले इस theorem पर इसका use करके यह बोलता है A and B non decreasing sequence था पहले तो मुझे define करना पड़ेगा non decreasing sequence क्या होता है non decreasing sequence of events आप लोग जो वहाँ पढ़ते हो sequence of real numbers पढ़ते हैं यहाँ बात कर रहे है sequence of events की बात में आएगा sequence of random variable है ना एक तो sequence of real numbers होता है जो calculus में analysis में आता है calculus of events sequence of events अभी देख रहे हैं आगे sequence of random variable आएगा sequence का मतलब हो n पे डिपेंड कर रहा है कर रहे हैं यह मतलब है so non decreasing sequence of events so मालो ऐसा है killet a1 a2 and so on be sequence of events such that non decreasing increasing हो सकता है यह इकोल हो सकता है यह मतलब है non decreasing है increasing यह इकोल हो सकता है तो यह हो जाएगा a1 subset of a2 subset of a3 subset of a4 and चलता रहेगा that is ऐसे भी लिख सकते हैं that is a n is subset of a n plus 1 for all n belongs to natural number ऐसा भी लिख सकते हैं कि इसे n बढ़ रहा है तो value बढ़ रही है तो मतलब increasing sequence है यह non decreasing हैं कि इकोल भी हो सकता है अच्छा तो इसमें अगर आप से मैं पूछ लूँ यहाँ पे तो इसको आप कैसे लिखेंगे तो अब रिमार्क लिख रहा हूँ मैं कि अगर इस यह वाला sequence है माल लो तो आप से मैं पूछ लूँ एवन यूनियन एटू यूनियन सो अचलता जा रहा थी यह किसके एकोल आएगा हाँ सबसे लास वाला तो mathematically इसको हम ऐसा लिखेंगे limit n tends to infinity a n ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि हम पता है लास वाला कौन सा सेट है कैसे लिख वाएंगे क्या है तो यह वाण टू थ्री पोर चल रहा है दो जैसे हम शब का union लेंगे तो हमें सबसे क्योंकि बता है कि एवन यूनियन एटू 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 हो जाएगा एवन यूनियन एटू हो जाएगा तो इस तरी के से आजाएगा यहाँ पे मैं बात करूँ यही पर एवन इंटर सेक्षन एटउ एड्स तो यह चीज है क्योंकि इसमें सबसे चोटा यह जोटा यह चोटा यह पाइगा यूणिक जो लाश्ट वाला ये सबसे लाइगा यह सबसे लाज्जेस्ट है वैसे अब यह non decreasing है तो similar तो और पर non increasing define हो जाएगा है ना जैसे मैं अगर non increasing sequence define करता हूँ देखरों किसी को confusion है कुछ पूछ सकते हो आप तो यह events हैं यह क्या है sequence of events है events क्या होता है element of sigma field मतलब sample space का subset कापे नहीं अभी जस्ट लिमिट है कुछ वह लिमिट सुपिरियर लिमिट इन्पिरियर कर सकते हैं आप कि सुपिरियर ले सकते हो आप यह है तो अल्दा उनके लास्ट लिखा है तो क्या होता है इसका definition क्या है कोई दिखा सुपिरियर भी define मत करोगा ना फिर भी मुझे define करना पड़ेगा चला अभी तो ना इंकरेजागगा तो ना इंकरेजिए को लिमिल रिमिल मcation इंडि करीऌगे सामश्ञति को इंकरेजिकों करेंड बर मेक्ता है क低 पहला इंकरेजर ला consistency on both of assignments general अब़यर जैक कर आफ मत हैम गज्जिपर्ण इंकरेंड प्यादिकों authorities को से स्नोर आinsp・・・ sequence of events ठीक है तो यह हमारे पास आएगा हाँ sequence of events such that यहाँ A1 सबसे larger है A2, A3 and चलता रहे गई है यह चीज है मतलब यहाँ यह हो गया that is जो A1 है वो larger है A N plus 1 से for all N belongs to natural number यह चीज है तो इसमें क्या होगा अब यहाँ पर रिमार्क अगर आप लिखेंगे इसमें क्या होगा जब आप intersection लिखेंगे इसमें क्या होगा तो इस तरह से है इसको हम सॉट में लिख सकते थे तो इस चीज को हम लोग ऐसा भी लिख सकते थे यहाँ जो लिखाऊं मैं इसको नोटेशन के फ़र में लिख सकता हूं सेम यहाँ पर भी है कि यह जो हमने लिखा हुआ है कि इस तरीके से है अब यह हम आते हैं कंटिनुटी थियोरम पर क्या कहता है सो इसमें दो थीओरम हए तहा यह थेओरम कहता है कि ठीओरम का रहा है सो लेट ए एन न ऑसा लिखा हुआ है on the sequence of events sequence निके रहा है तहाँ इस तरह से लिख सकता है sequence of events आप इस न लिखने के बजा है एक साथ लिख दिया हमने ऐसा तो इस वी आप चाहिसे न रिखा है नॉन-decreasing sequence of events वाद दो पाट में define करेगा थेओरम को इस वी non-decreasing sequence of events मतलब यह हो गया, that is, वही चीज़ा नॉन डिक्रीजिंग है, तो इन्क्रीजिंग है, तैसा होगा, इस तरह से, तो आप से पूछ रहा आगे की, तो यह कहता है की, probability of union of AIs, I from 1 to infinity, यह किसके इकोल हो जाएगी, इस case में union किसके इकोल हो जाता है, तो increasing वहला है, तो इसी चीज़ को आप ऐसा भी लिख सकते हैं, यह चीज़, तो यह तो obvious part है, इस theorem का conclusion यह है, कि इस limit को आप बाहर निकाल सकते हैं, तो यह theorem यह कहता है, तो यह theorem यह कहता है, कि यह equal होगा, limit n tends to infinity, probability of n, क्या है, अच्छा इस से पहले मैं थोड़ा साब से एक concept calculus का पूछता हूँ, limit n tends to infinity, f of n tends to a, limit x tends to a, fx is equal to f of limit x tends to a, ऐसा कब हो सकता है, क्या कर रहा हूँ मैं, यहां पर, रुको रुको मैं क्या बोलना जा रहा हूँ, हाँ, limit inside कब shift कर सकते हैं, so f a कब बोल सकते हैं, ऐसा कब होता है, मैं लिखना क्या चाहरा था, हाँ, limit of x तो यह हो जाएगा, मतलब यह, तुम समझ रहा हूँ इस चीज़ को, यह समझो, मैं बताना कर रहा हूँ कि limit inside कब shift होता है function में, तो ऐसा मैं कब कर सकता हूँ, नहीं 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 नहीं, इसको मैं ठीक सब्सक्राइब भी समझ आ जाएगा, यह x के limit extends to a पर क्या होगी, इसको मैं क्या value लिख सकता हूँ इस चीज़ की, यह क्या है, extends to a है न, export आगया, a रख देंगे, अब बताओ, यह कब equal होती है, नहीं नहीं यह किसका definition है, जान से बताओ कोई, किसका definition है यह, continuity का, हाँ, यह continuity का definition नहीं है, कि limit of function is equal to value of function, limit at a is equal to limit of function at a is equal to value of function at a, यही बताना चाहरा हूँ कि मैं तुम्हें पूछना यह चाहरा था, कि यह a क्यों हो जाता है, definition में a क्यों लिखता है, actually a इसने लिख रहा है नहीं, कि limit x tends to a x, ऐसा है, तो actually यह कुछ नहीं a है, क्योंकि x की limit x tends to a is equal to a है, तो f x tends to a बरावड़े फे यह a है, ऐसा कब करते हैं, if and only if f is continuous function, तो यहां मैं यह बताना चाहरा हूं, इससे तुम्हें बस यह बताना चाहरा हूं यहां पर, कि इस theorem का नाम continuity theorem क्यों है, यह जो theorem है ना, इसका नाम है, इस theorem का नाम है continuity theorem of probability, तो यह continuity से कैसे related है, continuity से related है, कि you can take limit outside a function, और यह तभी ऐसा हो सकता जब function continuous हो, तो मतलब यह theorem है, कैसा आप, कहीं भी कर सकता है, कहीं भी कर सकता है, जहां भी continuous function है, you can shift limit into inside the function, कहीं भी, हां, हां तो लगा सकते हैं, जैसे मैं इसी का दूसरा version बताऊं आपको, यह तो definition था, तो यह actually definition था, तो यह theorem ने इसको तो, मैं आपसे यह पूछूँ, यह theorem लिखता हूँ, कि limit f of xn, n tends to infinity, is equal to f of, limit n tends to infinity, xn, ऐसा कब कर सकते हैं, बदाब ऐसा मैं कब कर सकता हूँ, limit go inside shift कब कर सकता हूँ, हमें, हाँ, so when f is a continuous function, क्या नहीं होगा, क्या नहीं होगा, i double f, i double f भी कर सकते हो, continuous function at what, continuous at what point, तो फिर continuity at point, जो xn की limit आएगी, वो होगा, यहाँ, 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 continuity at point बात कोगे, limit मैंने, एक point पे लिया था, इसलिए, continuity at point है, continuous at x is equal to a, यहाँ, in general continuity at point की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ, sequence है, xn, sequence है, तो यहाँ, यहाँ, यह continuous function होगा, each point पे, अब आप करेंगा, if and only if होगा की नहीं होगा है, यहाँ पे क्या होगा, नहीं तो उसके लिए sequence को फिर monotonic होना पड़ेगा, if and only if आने के लिए, अभी यह one way correct है, दूसरे के लिए देखना पड़ेगा, कुछ condition आएगा, कि अगर if continuous function है, तो ऐसा कर सकते हैं, ठीक है, पर ऐसा कर पाएंगे, तो continuous होगा, कर दो कोई प्रब्लम में, उपरवाद से relate करोगे तो क्या होगा, लेकिन यह continuity उस point पे आ जाएगे ना, किस point पे जिए लिमिट एक्जिस्ट करेगी, इस पॉइंट पे आ जाएगे, यह है, तो one way का भी sure है देखना पड़ेगा, मुझे two way का क्या है, if and only if sure नहीं होगा, देखता हूँ, हाँ बता हूँ इस से पूछरे थे, हाँ इसी का दूसरा version भी है, इसका दूसरा version है, non-increasing के लिए, तो दूसरा version यह कहता है, कि, let an be non-increasing, non-increasing sequence, of events, ठीक है, let an be non-increasing sequence of events, that is, is an is super set of an plus 1, so, यह आपे क्या है, an be a non-increasing sequence of events, ठीक है, अब आपको बोल रहा है क्या है, an be a non-increasing sequence of events, तो यह भी इफ और यहां भी नहीं लिखा है इसने वन वे लिखा है वन वे ही है ना सो देन क्या होगा आपसे फिर से सेम चीज पूछा जाए तो यहां पर क्या लिखना पढ़ेगा मुझे एंटरसेक्शोण अफ ए 1 क्योंकि यह इट्रसेक्शन ले रहा हूं कि जो हां क्योंकि लास्ट वाला सेट मिलेगा न हमें एन टेंस तो इंपिनिटी ए एन और यह हो जाएगा यू कन टेक लिमिट आउट साइड तो यह कहता है कि यू कन राइट इट लाइक दिस तो आप यह भी कर सकते हो तो यह जो प्रविटी आएगी और यह आएगी वह सेम आएगी तो आगे मैं यूस करूंग आई यह सब तो जब इंसाइड लिमिट होगी सिक्वेंस की तो इसको ऐसा कर सकते हैं बट यह है यूनियन में तब कर पाएंगे जब इंक्रीजिंग सिक्वेंस होगा और इंट्रसेक्शन में तब आईसा कर पाएंगे जब अना जब डिक्रीजिंग सिक्वेंस होगा डिक्रीजिंग सिक्वेंस है नॉन इंक्रीजिंग मतलब इंक्रीजिंग और यह दोनों थे गर गज़ बात करता है्ने, प्रप्रलिटी भी बीच फ़ल सटिसफ़ाई कर रहा है, इस कंडिशन जहां बात कर रहा है। एधर कोंडिनीर्वर्स फ़ंक्टन के सटिसफ़ाई करे लिख वे इस कंडिशने साथ इस कबड़ास कि अब आता है जुमेंटिक प्रावलिटी तुम्हारे पास क्या है तो इसको स्टॉप करते हैं अभी अगले क्लास में इसको कंटिनु करता हूं है तो आज हमने क्या डिसकस किया है आज अभी तो यह कंटिनुटी थियोरम देख रहे थे इससे पहले कुछ कुस्टन सॉल्व क में है यह टॉ आज ज्याहर महीं किया नौन डिक्रीजिंक डिक्रीजिग यह कुछ किशहरी कुछ कर रहा है कुछ क्षूक्षें संगस्फ यह मने किया अच प्र錢 किया है इस तरह प्ढ़ bonzer क्रश्च कर सकते हैं घुघाभां सरॉइंच्ण देखते हैं अभी आगे थोड़ा पड़ेगा तो अगर इसको फिर हमें यह थोड़ा समय आगे खीज देता हूं टाइम को उधर ना सारे 6-8 अगर खाली रहेगा थोड़ा सा टाइम उपर कर दूंगा तो हो सकता है यह बैच 9-11 हो जाएगा और 7-9 हो जाएगा आगे हो सकता ह है तो यह हम लोग कर लेंगे आगे अगर ऐसा होगा तो कि 7-9 और 9-11 कर देंगे आगे तो अभी ठीक है तो अगले क्लास देखते हैं चलो क्लास ना सबागंटे वो पाती है बस देर घंटे में सबागंटे होती है दू गंटे की रहेगी तो देर या वन और सकते हैं अब यह स्टॉप करते हैं इसको अगले क्लास में कंटिन्यू करूंगा तो कर देखते हैं